और अगनपती बाप्पा मोडेया हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल मैं जाएसे दो मुदख की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ और अगनेस्टत्ती नजदी की ले तो मैं आज आप लोगों के लिए और एक मोड़की रेसिपी लेकर आई हूँ यह है स्टीम मोड़की रेसिपी तो आप लोगों को इसमें जो रेसिपी अच्छा लगे और प्राय कर सकते हो गनेस्टत्ति में और गंपती जी को फोग चला सकते हो पहले में मोड़की स्टफिंग बनाएंगी इस्टफिंग के लिए मैंने करयी पे थोड़ा सा घी डाल दिया है अब ये घी पे मैं ये नारियाल ढूंगी अब नारियाल को थोड़ा सा फ्राय कर देका है एक अच्छ़ा कुष्भू निकल निकले तर यह नारियल अच्छे से फ्राइब हो रहा है इसमें से अच्छा है खुश्डु आ रहा है अब इसमें मैं यह गुर ड़ा दूंगे अब देख सकते हैं यह गुर और नारियल एक ताद लीक्ष्ट हो गया है और इसमें अच्छा कुंगी मैं इसमें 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 अच्छा पादें जाएंगे कर दो और देख सकते हुआ है ठाफिग रेडी हो गए है और प्थंड़ ओने के लिए है थे आटामे और मैं यह अगया नढ़ से मेजर करके एक प्राद कारण पा पानी बडंगे अब यह फन कब डिल्यकों कार दूंग एक काप आटे के लिए एक काप पानी इस पानी में मैं थोड़ा सा मिल्क एट करूंगे डालूंगे थोड़ा सा घी थोड़ा सा नमक और डालूंगे थोड़ा सा शर्च तर अच्छावल का टाट कर दूंगे यह पानी में पानी में यह चावल का टाट कर दूंगी तो यह आटे को मैं अभी पाच मिनिट के लिए ढग दूंगे तो यह आटा भी थंड़ा हो गया थोड़ा सा एककम थंड़ा नहीं करना है थोड़ा सा थंड़ा हो गया जैसे हाथ लगा सकते हो इतना देखना है तो अभी मैं इसको निकाल दूंगी अभी मसल ना है तो आप देख सकते हो थाटार रेडी अब तो अब देख सकते हो मोदो काटारी हो गया है एकड़ है अध़ है अच्छे से बन गया है यह और इसे मैंने स्टाफिंग भी देख दिया है और डालने के तिए तो यह मोल आपको मार्केट में इसली मिल जाएगा ये 22-30 रूपिस ऐसा कुछ लेता है तो अंदल में थोड़ा सा घी में ब्राश कर लोंगी अभी इसमें थोड़ा सा मिक्स्चर लेकर इसके अंदर डालोंगी बीच में बनाते हुए करना है अब इसके अंदर में ये नारियन का पूर डाल दो दें अपी चेस इसको बन कर दोंगी में परेबन के रेडी है हाओए है कीशके पाल कीशके बहुटी के छुटी के बहुटी के जह है के लुटी के लड़ी आपान आड़के रहा है, भी आपने, तो सब्छके सज़ाइब करें करें तो से कारा हैं। झाल सिर्णी में आपने समय के लाइब करें तो हैं। आपने छोड़ा हैं। कर दो יुदंग तो यह रहा सारे मुदब अब इसको स्ट्रीम करना है सब डेड़ी हो गया है यह कितना अच्छा लग रहा है देखने में देखो अच्छा लग रहा है देखने में देखो तो इधर में स्ट्रीम करने के लिए इडली कुकर का यूज कर रही हूँ अभी इसमें सब डाल दूंगी एक एक करके तीसी स्ट्रीम करने दे दिया है अभी इसको मेंट हो तूंगी तो यह रहा हो तक यह रेडी हो गए रहा है तो देख लीजिए यह कितना सुन्दर से हुआ है पिछे से भी नहीं तूटा है और यह क्रम अच्छे से निकल भी जा रहा है यह देखिए यह देखिए एक भी नीचे से खरब नहीं हुआ है और फड़ भी नहीं गया है तो यह मोदा करेडी हो गया है मैं लास्ट में इसमें थोड़ा सा केसर विगा के रखा था दा दूद में तो उसको सिर्फ एक किया है उपर से आप इसके उपर से घी भी डाल सकते हो अगर दूब तो आप लोगों का मेरा यह मोदा करेसी पी कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो मिलती हूँ आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई झाल, झाल,णी बेल खित आप लाच झाल,गर को मैं तो झाल,णी पर वीडियो अझें साथ तो आप लोगों से लिए मारा के come haircut लोगी के साथ तो आप लोगरों से लगए, बाई रगए, बाई HUगए रिए मHजियों से लगश मैं झाल,गग ay, फश्ड़ को पीयों साथ,